उदाहरण दस, प्रश्न। दिए गए चित्र में ए बी समांतर सी डी और सी डी समांतर ई एफ है, साथ ही ई ए लंब ए बी है। यदि कोण बी ई एफ बराबर पचपन अंश हैं तो एक्स, वाई और जेड के मान ज्ञात कीजिए। हल। दिया है कि ए बी समांतर सी डी तथा सी डी समांतर ई एफ, अतः ए बी समांतर ई एफ। चित्र में देखिए, चित्र क्रमांक चौंतीस। दिए गए चित्र में बी ई को जी तक बढ़ाया। अब हम लिख सकते हैं कोण डी ई एफ धन कोण एफ ई जी बराबर 180 अंश, क्योंकि आप चित्र में देखिए ये दोनों कोण रैखिक युग्म कोण हैं। अब चित्र से आप देख सकते हैं कि कोण डी ई एफ बराबर पचपन अंश, इसलिए हम लिखते हैं पचपन अंश धन कोण एफ ई जी बराबर 180 अंश। आगे हम देख सकते हैं कोण एफ ई जी बराबर 180 अंश ऋण पचपन अंश या कोण एफ ई जी बराबर 125 अंश। फिर से चित्र देखिए, चित्र में आप देख सकते हैं कोण एफ ई जी बराबर वाई बराबर एक्स बराबर 125 अंश, क्योंकि ये संगत कोण है। पुनः चित्र देखिए, चित्र में आप देख सकते हैं कोण सी ई डी धन कोण डी ई एफ बराबर नब्बे अंश, क्योंकि ई ए लंब है ए बी पर और ए बी समांतर ई एफ। चित्र में देखिए, कोण सी ई डी का मान Z अंश दिया हुआ है और कोण डी ई एफ का मान प्रश्न में ही है, चित्र में बना हुआ है पचपन अंश का बराबर नब्बे अंश। तो हम इसको लिख सकते हैं नब्बे अंश ऋण पचपन अंश या Z बराबर पैंतीस अंश। इस तरह से हमें x, y और z तीनों के मान मिल गए। X अंश बराबर 125 अंश, y अंश बराबर 125 अंश और z बराबर 35 अंश।